भगवा लहराएगा, भगवा रंग छाएगा, भगवा लहराएगा, भगवा रंग छाएगा। जाति पाति को छोड़ हर हिंदू यही गाएगा, जाति पाति को छोड़ हर हिंदू यही गाएगा। और क्या गाएगा? शब्दों से नहीं अब तो, जो लोग कहते हैं कि केवल शब्दों से बड़ी बड़ी बातें करते हैं, तो अब हिंदू केवल शब्दों में नहीं, तो शब्दों से नहीं केवल सच करके दिखाएंगे। हिंदू हैं हम सब, बस हिंदू कहलाएंगे। और क्या कहेगा वो? राम की धरती पर राम को गाएंगे, कृष्ण की वाणी को जन जन को सुनाएंगे। हिंदू हैं हम सब, बस हिंदू कहलाएंगे। सत्य Sanatan Dharm की जय घोष लगाएंगे। अपने भारत को हम हिंदू राष्ट्र बनाएंगे। तो ये ऐसी जब कविताएं प्रवाहित होंगी तो आपके भी रोंगटे जरूर खड़े हो जाएंगे।
नमस्कार, Aaj Ki Khabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। राजधानी लखनऊ में कवि कुंभ का आयोजन किया गया है, जिसमें देश प्रदेश से कई कवि आकर यहाँ पे काव्य पाठ कर रहे हैं, अपनी कविताओं को लोगों तक पहुंचा रहे हैं। और ऐसी ही काव्या हमारे साथ मौजूद हैं। हम बात कर रहे हैं चित्रा रॉय जी की, जो कि अपनी वीरता भरे काव्य से लोगों का दिल छू रही हैं। तो बहुत बहुत स्वागत है चित्रा जी आपका। तो राजधानी लखनऊ में कवि कुंभ का आयोजन किया गया है, क्या कहना चाहेंगे? इससे नए नए कवियों को तो अवसर मिल ही रहा है, साथ ही जो एकदम विख्यात कवि हैं वो लोग भी अपनी काव्य को लोगों तक पहुंचा रहे हैं, उनको भी एक बार फिर से मौका मिल रहा है, वो भी काफ़ी खुश हैं।
ये कवि कुंभ बिल्कुल वैसे ही जैसे सागर मंथन हुआ था ना, तो सागर मंथन से एक अमृत निकला। तो ये सबके लिए जो 300 कवि या 400 कवि, जितने भी कवि इकट्ठे हुए हैं, चाहे जो नवोदित कवि हैं, नवांकुर हैं, चाहे जो स्थापित कवि हैं, सभी को एक दूसरे से सीखने का मौका मिल रहा है। और सबसे बड़ी बात, जो स्थापित कवि हैं वो ये हुनर बता रहे हैं कि कैसे आप मंच पे लंबे समय तक रह सकते हो। मंच पे लंबे समय तक रहने का हुनर बहुत कम लोगों को पता है। लोग लिखना तो जानते हैं कि हमें लिखना है, लेकिन क्या लिखना है, कैसे लोगों के दिलों में राज करना है, ये बहुत कम लोग जानते हैं। और ईमानदारी से लिखने वाला ही राज करेगा, ये भी बहुत कम लोग जानते हैं। और ये हुनर इस कवि कुंभ में सिखाया गया है। और यकीन मानिए, आने वाले वर्षों में देखेंगे कि इस कवि कुंभ से कितने नए नए फूल खिलेंगे। कहीं कोई अनामिका जैन अंबर बनेगा या उससे भी बढ़ चढ़ के बनेगा, कहीं कोई सौरभ जैसु, सौरभ जैन सुमन, तो कहीं kumar vishwas नजर आएंगे आप सबको, और कहीं चित्रा राय भी नजर आएंगी।
जी चित्रा जी, आपकी जो काव्य होते हैं वो देशभक्ति पे आधारित होते हैं, हिंदुत्व पे आधारित होते हैं। तो सबसे पहले तो हम चाहेंगे कि आप अपने दिल के करीब काव्य जो आपका हो वो सुनाएं।
मैंने जब स्वामी दीपांकर जी के साथ भिक्षा यात्रा में काम किया था, आज से एक साल पहले स्वामी दीपांकर जी ने भिक्षा यात्रा निकाली, तो उस वक्त लोग, उस वक्त उस भिक्षा यात्रा का मुहिम था कि जातियों में मत बटो, हिंदू एक साथ आगे बढ़ो। कहने का मतलब था जो हम लोग राय, शर्मा, वर्मा जो खंड खंड में बट के, अब क्या बोला जाता है कि इस एरिया में मारवाड़ी रहते हैं, उस एरिया में जायसवाल रहते हैं, मारवाड़ी की समस्या होगी तो जायसवाल नहीं बोलेगा, जायसवाल की समस्या होगी तो मारवाड़ी नहीं बोलेगा, लेकिन है ये सब सनातन हिंदू, और ये इन लोगों का सबसे बड़ा मतभेद था। तो स्वामी दीपांकर जी जब से ये भिक्षा यात्रा निकाले, उनके इस भिक्षा यात्रा में मैं शुरू से उनके साथ रही। आप ट्विटर पे आज भी जाके देखेंगे तो मेरी वीडियो वहाँ ट्रेंड करती है, अनेकों रिट्वीट हुए हैं और अनेकों उसके व्यू हैं। और उसी में मैंने एक कविता लिखा था, भगवा लहराएगा भगवा रंग छाएगा, भगवा लहराएगा भगवा रंग छाएगा, जाति पाति को छोड़ हर हिंदू यही गाएगा, जाति पाति को छोड़ हर हिंदू यही गाएगा। और क्या गाएगा? शब्दों से नहीं अब तो, जो लोग कहते हैं कि केवल शब्दों से बड़ी बड़ी बातें करते हैं, तो अब हिंदू केवल शब्दों में नहीं, तो शब्दों से नहीं केवल सच करके दिखाएंगे, हिंदू हैं हम सब बस हिंदू कहलाएंगे। और क्या कहेगा वो? राम की धरती पर राम को गाएंगे, कृष्ण की वाणी को जन जन को सुनाएंगे, हिंदू हैं हम सब बस हिंदू कहलाएंगे, सत्य Sanatan Dharm की जय घोष लगाएंगे, अपने भारत को हम हिंदू राष्ट्र बनाएंगे। तो ये ऐसी जब कविताएं प्रवाहित होंगी तो आपके भी रोंगटे जरूर खड़े हो जाएंगे और उसके बाद मन में बात आएगी, जातियों में बट के क्या फायदा, एक साथ मिल के रहो। घर में जातियों को मानिए ना, ठीक है, घर में भाई कुछ नियम है जो बन चुके हैं, मानिए आप। घर के दरवाजे से जो ही बाहर निकलिए, एक दूसरे को सामने को देख के अपने भाई बहन समझिए। परमात्मा ने केवल चार वर्ण बनाए थे, वैश्य, शूद्र, क्षत्रिय, ब्राह्मण, और कर्म के अनुसार वो वर्ण थे, वर्ण के अनुसार कर्म थे, दोनों एक दूसरे के परिपूरक हैं। लेकिन यहाँ पे क्या होगा कि लोग जातियों में बट के उसी में अपनी श्रेष्ठता समझ रहे हैं कि हम जायसवाल हैं, हम ब्राह्मण हैं, हम राय हैं। ऐसा नहीं होता है।
लेकिन इसमें आपको सफलता कैसे मिलेगी, क्योंकि देश के ज़्यादातर राज्यों में जाति धर्म के आधार पर होती है राजनीति। जो राजनीति का केंद्र होता है, उत्तर प्रदेश की राजनीति अगर देख ले या फिर पश्चिम बंगाल की राजनीति देख ले, तो वो जाति के आधार पर होती है, जाति धर्म के इर्द गिर्द घूमती है। ऐसे में कैसे आसान होगा?
देखिए, इस कवि कुंभ में कितने कवि आए हुए हैं, किसी ने किसी से किसकी जाति पूछी?
नहीं पूछी ना। काम पड़ा तो यही हिंदू एक जगह बैठ के काव्य पाठ कर रहे हैं, कोई नहीं पूछ रहा है कि भाई जो बनिया है वो पहले आए, जो राजपूत है पहले आए, जो ब्राह्मण है वो सबसे उच्च स्थान पे बैठे, कहीं कोई पूछ रहा है? ये हिंदू जिस दिन समझ लेगा, ऐसे ही कितने कवि कुंभ मन से कवि कुंभ आयोजित कर देगा जिसमें सबको समेट लेगा। जिस दिन हिंदू अपनी अज्ञानता छोड़ दिया, यकीन मानिए ऐसे कवि कुंभ आयोजन की जरूरत नहीं पड़ेगी, पूरा समाज एक कुंभ बन जाएगा और उसमें हिंदू एक साथ मिलकर रहेंगे। और जो कहते हैं ना कि बाहरी लोग हिंदुत्व पे प्रहार कर रहे हैं, प्रहार नहीं करते, आप कमजोर हो गए हैं तो भाई वो सामने वाला फायदा उठाएगा, ये तो दुनिया का नियम है। भग ईश्वर ने ऐसी कोई भी चीज सृष्टि में गलत नहीं बनाई है। आपको उपयोग करना नहीं आया, आपको रहना नहीं आया, तो आपके लिए वो गलत हो गया। अगर कोई एक मजहब वाले कहते हैं कि हाँ भाई मेरा धर्म श्रेष्ठ है, हर शुक्रवार को जब जाते हैं नमाज पढ़ने, आप अपने बच्चों को क्यों नहीं सिखाते कि हर रविवार हर सोमवार सुबह उठ के भगवान को जल ढालो, तब अपने नित्य कर्म कुछ भी हो तुम आरंभ करो। हमारे बच्चे पहले उठ के फोन देखते हैं, पहले उठ के चाय पीते हैं, वही उनकी दिनचर्या है। तो जिस दिन हिंदू समझ जाएगा, समाज अपने आप सुधर जाएगा।
चित्रा जी, आप अखिल भारतीय सनातन परिषद की स्टेट प्रेसिडेंट हैं, तो वहाँ पर इस संस्था को चलाने का उद्देश्य?
इस संस्था को चलाने का उद्देश्य है कि सनातन धर्म का प्रचार प्रसार करना है, लोगों तो लोगों को जगाना है। अभी यही अखिल भारतीय सनातन परिषद साथ में अखिल भारतीय सनातन रक्षक परिषद की भी मैं यहाँ पे स्टेट प्रेसिडेंट नियुक्त हुई हूँ। तो उसमें है कि आप लोगों को जागृत करिए समाज के प्रति, धर्म के प्रति, कि जातियों में नहीं बटे। उद्देश्य वही है कि धर्म के प्रति जगाना है, धर्म को आगे बढ़ाना है। मैंने उनसे, मैंने सब, मैं सबसे कहती हूँ धर्म आगे बढ़ा है, धर्म कहाँ पीछे है? क्या भगवत गीता का एक पन्ना कम हो गया है? हो सकता है आपने नहीं पढ़ा है, आपकी अज्ञानता उस धर्म को पीछे कर दे रही है, आपके लिए पीछे। उसी मंच पे हम लोग कवि कुंभ में बैठे थे तो कहा कि भाई हम अपने धर्म को, सनातन धर्म को आगे बढ़ाएंगे, सनातन धर्म को, सनातन धर्म आगे बढ़ा है, उसके लिए आप चिंतित बिल्कुल मत होइए। राम का जो स्थान है वही रहेगा, कृष्ण का जो स्थान है वही रहेगा। आप अपना स्थान तय करिए कि राम को पाने में आप कितने आगे हुए हैं। एक क्लास का बच्चा, अगर क्लास एट का बच्चा है, वो खुद को कमजोर कभी नहीं कहता, बोले कि नहीं सिलेबस ज्यादा है, सिलेबस को पूरा पकड़ में लेना। अरे सिलेबस नहीं, तुम अपनी मेहनत को बढ़ाओ। यही बात हिंदू पे लागू होती है। हिंदू ये बात नहीं समझ रहा है, वो खुद कमजोर कर दे रहा है और धर्म को सब तक पहुंचाना है, धर्म को मजबूत करना है बात करता है। वो धर्म को समझे, उसका धर्म मजबूत होगा, सनातन धर्म बढ़ चढ़ के बोलेगा।
अच्छा, पश्चिम बंगाल में आपको क्यों लगा कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है धर्म प्रचार की, और वहाँ पे ममता बनर्जी जय श्री राम के नारे से इतना नफरत क्यों करती है, वो गुस्सा क्यों हो जाती है, इसके पीछे क्या वजह है?
देखिए, इसके पीछे दो वजह है। जैसे मान लीजिए मैं आपको देख के, पहले जय श्री राम वाला बता रही हूँ। जय श्री राम का क्या है कि अब जैसे मैं जान गई कि आप एक कॉकरोच से चिढ़ रही हैं, अब मुझे वो कमजोरी पता लग गई, मैं बार बार उस कॉकरोच को ला के रख दे रही हूँ। क्योंकि बुद्धिमान व्यक्ति, मैं ये भी नहीं मानती वो बचकानी हरकत है। बुद्धिमान व्यक्ति क्या करेगा कि भाई उस चीज को समझेगा, उसको बुद्धि से अपनाएगा। ममता बनर्जी को जय श्री राम उनको बहुत मजबूत लगता है और उनको लगा कि उनकी ये नैया डोलेगी जय श्री राम के चक्कर में। तो अब जो ही कोई जय श्री राम बोलता था तो ममता बनर्जी तुरंत उस पर गुस्सा होती थी। कभी तो गाड़ी से उतर के नीचे वो मतलब के बोले छे, के बोले छे, मतलब कौन बोला, कौन बोला करने लगती थी। तो बात है कि वो अगर जरा से भी बुद्धिमानी से काम करती ना तो राम का तो नाम वो भी लेती हैं, परमात्मा के बिना आपका सांस चलेगा? आप सोच के बताइए। आप यहाँ पे इंटरव्यू मेरा ले रही हैं, मैं दे रही हूँ, एक मिनट बाद क्या होने वाला है इसका फैसला आप और हम नहीं कर सकते, हम तो सभी उन्हीं के अधीन हैं। लेकिन उनकी मूर्खता है। और दूसरा बात है कि बंगाल में जय श्री राम या धर्म को आगे बढ़ाने की, इसलिए कि देखिए हजार रुपया में जहां बिकने लगते हैं वहां मतलब आप धर्म पूरी तरह से नष्ट हो गया है। अब मान लीजिए मुझे चुनना है एक बढ़िया चीज, लेकिन मैं किसी लालच से घटिया चीज को बार बार मौका दे रही हूँ चुन के, हजार दो हजार या जो भी लालच में बढ़ के, वो नहीं करना चाहिए। आप अपने लालच को छोड़ो, देखो आपका भाग्य खुद आपको बुलाता है। और ये बंगाल में समझने की जरूरत है, बंगाल में लोगों को धर्म का मतलब नहीं पता है। बैंड बजा लिए, पूजा कर लिए, धर्म कंप्लीट हो गया, ऐसा कहीं नहीं लिखा है। वो आपका पद्धति हो सकता है। पूजा है जहां मन वचन कर्म से आप ईश्वर के प्रति समर्पित हैं, और ईश्वर के प्रति जो समर्पित होगा वो धर्म को समझेगा, कर्म को समझेगा, सब कुछ समझेगा, धन धान्य संपदा सबका उपयोग समझेगा। यहाँ बंगाल में कमी है कि वो सोच समझ के अपने फैसले नहीं ले रहा है। मान लीजिए जो आज की घटना हुई है, जो अभी पूरे देश में हाहाकार मचाए, क्या वो पहली घटना है? मैं तो यही मुझसे जब इंटरव्यू कितने लोगों ने इस, हर जगह से इंटरव्यू लिया तो मैंने कहा कि पहली घटना क्यों समझ रहे हो, कितनी घटनाएं तुमको पता नहीं है, इससे भी विभत्स रूप में हुई हैं। तुम केवल बस एक तुम्हारे नजर में पड़ गया तो तुमने हाहाकार मचा दिया। वहां पे दबे कमरे में कितनी, उसी उसी घटना के दो दिन बाद की बात है, दो दिन क्या, दो तीन हफ्ते की बात है, ये हावड़ा हॉस्पिटल की बात है। वहीं पे एक लड़की आईसीयू में की कुछ टेस्ट कराने गई थी, उसमें एक व्यक्ति ने, अब वो कंपाउंडर था कि क्या था, ये न्यूज़ में भी आया था, वो उसके उसका शोषण कर रहा था, उसके लिप्स पूरे लाल हो गए थे। वो तो अचानक एक महिला ने देख लिया।
आज सबसे ज़्यादा लड़कियों को जो फेरबदल होता है बंगाल से होता है। तो क्या ये पहली घटना वो लड़कियां क्या आरती उतारने के लिए ले जाई जाती हैं? ये एकदम भ्रम है। आपके पास एक घटना दिख गई, आप उसको लेके हाहाकार मचा रहे हो। बाकी ऐसी रोज घटनाएं होती हैं जो दबे कमरे में हो जाती हैं, आपको पता नहीं चलता, मुझे पता नहीं चलता।
यानी पश्चिम बंगाल में महिलाओं की स्थिति काफ़ी गंभीर है। अगर हिंदुत्व की बात करें तो उसको तो बढ़ाने की बात कर ही रहे हैं, आप काम कर रहे हैं उस पर। महिलाओं की वहाँ पे अगर बात करी जाए वो भी दयनीय स्थिति है, वहाँ पे सुरक्षा व्यवस्था प्रॉपर नहीं है। लेकिन अगर वहाँ पे बात करी जाए अन्य मुद्दों की, बीजेपी की सुरक्षा की, क्योंकि कई बार देखने को मिलता है जो भारतीय जनता पार्टी के जितने भी कार्यकर्ता होते हैं, नेता होते हैं, वो सुरक्षित नहीं होते, सबसे ज़्यादा ये मुद्दे सामने आते हैं। इसको लेकर क्या कहेंगी?
देखिए, जब तक वहाँ के, देखो वहाँ के लोगों पर ही डिपेंड करता है, आप देश को सुरक्षित करें, बीजेपी को लाएं या कांग्रेस को लाएं या तृणमूल को लाएं, वो आप पे डिपेंड करता है। अब यहाँ वहाँ के लोग क्या है, जब वो बार-बार टीएमसी को बुला रहे हैं तो मतलब वहाँ की महिलाएं अपने आप को उसी रूप में देखना चाहती हैं। अब गेहूं के साथ घून भी पिसता है, मान लीजिए हम रहते हैं तो मेरे बारे में भी आप यही सोचेंगी, लेकिन मेरे 10% वोट वोट से तो कुछ होने वाला है नहीं। वहाँ पर तो है कि भाई अगर आप वोटिंग हो रही है तो फिर बॉम्ब मार के उस एरिया में दो विस्फोट कर दो, बस ए निकल के वोट देने मत जाना। आज भी सुनते हैं हम लोग भाई वोट का फेरबदल होता है। कितना देखिए आपका विकास कितना नहीं हुआ, कौन कितना आप, आपको मेट्रो ट्रेन मिला।
अभी आप कह रहे हैं कि वहाँ की जनता के हाथ में है कि किसे चुनती है, और अभी आप कह रहे हैं वहाँ पे फेयर वोटिंग नहीं होती है।
नहीं होगी, नहीं होती है। वो जनता है, लेकिन वो हजार रुपये अगर बांट दो वोटिंग से पहले उनके अकाउंट में जाता है। बहुत ऐसे टीएमसी को सपोर्ट करने वाले हैं, ये खुल के कह रही हूँ, हजार रुपया उनके अकाउंट में जाता है। उस हजार रुपये के लिए लोग एकदम ठीक है, अच्छा हम बंगाली भाई अमर का अच्छे आचे, वो बोलेंगे लोग कि नहीं हम बदलना चाहते हैं, लेकिन नहीं बदलेंगे। मानसिकता है, और उस मानसिकता से आपको खुद ही निकलना पड़ेगा। अब जो वहां है उसमें पिस, वो पिसता है। मान लीजिए अकेले मैंने जय श्री राम के मैं नारे लगाती हूँ, आप यकीन नहीं करेंगे इस नारे की वजह से मुझे कितना कुछ सुनना पड़ता है। कभी-कभी आके मतलब बीच बचाओ मंदिर के पुजारी या ट्रस्टी लोग करना पड़ता है। ब-, बंगला में ही एक प्रहार के तौर पे अपना बाप का घर समझ के मतलब अपशब्दों का इस्तेमाल करना। तो इस तरह से हम लोग होली के टाइम में ये लोग, ये घटना हुई थी मेरे साथ, मैंने जय श्री राम का नारा लगाया, सत्य Sanatan Dharm का नारा लगाया, और वो सामने से दो तीन लेडीज और जेंट्स आ गए। मैंने खाली कहा कि आरती हो रही है तो आप आरती ऐसे मत लीजिए, बीच में आरती मत लीजिए, ये हमारे Sanatan Dharm का नियम नहीं है, ये हमारी सभ्यता नहीं है। उसी में वो लोग चिल्लाने लगे। जानते हैं ये मुद्दा पकड़ा जाता है कि आप किसी पोस्ट पे हैं तो छुट्टी होने से दो दिन पहले तक अगर हम करेंगे तो आप जेल में रहेंगी तो आपका नाम खराब होगा। मैंने भी कहा भी छोड़ दो भैया इनको, वैसे ही इनको तिल मिलाने दो, क्योंकि इनके पास अज्ञान के सिवाय और कुछ है नहीं। ये केवल Politics कर रहे हैं और Politics इनका पेट नहीं भरेगा। वही आरजीकर वाली घटना ही हर जगह होगी।
अच्छा, बांग्लादेश में जो तख्ता पलट हुआ उसका पश्चिम बंगाल में कोई खास असर देखने को मिला?
बांग्लादेश में तो तख्ता पलट हुआ तो यहाँ तुरंत आरजीकर वाली घटना हुई। अगर वहां से आप शेख हसीना ना, शेख हसीना के ब्रा पैंटी को उठा उठा के दिखाया गया, दिखाया गया ना, ब्रा पैंटी को उठा के, एक औरत के लिए कितने शर्म की बात है, और वहां के पुरुष के लिए, जिस समाज का पुरुष केवल महिलाओं को के ब्रा पैंटी उठा के ही उसको नंगा करने में ही बहुत संपन्न है, अब उस देश का क्या हाल होगा। जान, ये बांग्लादेश अपने से दस साल और पीछे चला गया, भिकमंगा हो गया, इसको ठेठ भाषा में कह रहे हैं। उसके बाद ही तो तुरंत यहाँ पे ये घटना हुई। अगर बांग्लादेश की घटना का बिल्कुल भी ईमानदारी से असर होता तो क्या ऐसी घटना होती? डर के मारे, देखिए बगल में आग लगती है तो लोग अपना गैस वैस सब चेक करने लगते हैं कि हमारे घर का कुछ कुछ जल तो नहीं रहा है ना। लेकिन इन लोगों ने नहीं किया, मतलब जानबूझ के वो चीज यहाँ क्रिएट करते हैं कि हम हैं यहाँ पे और यहाँ दरिंदगी फैलाएंगे। और आज भी इंतजार हो रहा है कि जब वो वहां से विरोध खत्म हो जाए तो ममता बनर्जी वहां से सेफ फील करे, लेकिन आए दिन वहां पे प्रोटेस्ट हो रहा है, बस ममता बनर्जी की गांठ वहीं अटकी है कि कहीं राष्ट्रपति शासन वहां मत लग जाए।
क्या लगता है जिस तरह से आप अपने काव्य से हिंदुत्व को बढ़ा रही हैं, उसका प्रचार प्रसार कर रही हैं, अगर हिंदुत्व का प्रचार प्रचार प्रसार होगा, हिंदू मजबूत होंगे, तो ये जो महिलाओं के खिलाफ अपराध होते हैं और जिस तरह की माहौल देखने को मिल रहा है उस पर लगाम लगेगी?
महिलाओं के खिलाफ अपराध महिलाएं ही रोक सकती हैं। मान लीजिए मुझे अपने घर में सिक्योरिटी चाहिए तो मुझे वैसा मुखिया चुनना पड़ेगा। तो ऐसा बोलने से नहीं होगा कि महिलाएं नाजुक हैं, कमजोर हैं। महिलाएं जानबूझ के अपने लिए वही सत्ता चुन रही हैं जो उनको मुश्किल में डाल रहा है। तो कहीं ना कहीं महिलाएं पुरुष दोनों ही इस चीज के लिए बाध्य हैं। बाद में केवल सरकार पर दोषारोपण करने से नहीं हो कि जो बनी है सरकार हमारे साथ क्या हो रहा है। अरे तुम तो चुने हो, तुम ही इस ढीठ को चुने थे ना, अब उसकी भरपाई करो तुम।
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने के लिए। तो हमारे साथ चित्रा रॉय जी थी, जिनसे काव्य के साथ साथ हमने कुछ राजनीति पर भी बात करी। वीडियो जर्नलिस्ट राज जी के साथ मैं शिखा मेहरोत्रा, Aaj Ki Khabar लखनऊ।
भगवान।